यहाँ एस पी बिदर ने इसको यह फायर करने से यह कहते वे उसनों ने मना किया के एक बिदर में कुल जमाती वफद ने यहाँ एस पी आफिस पर पहुँच कर तमाम मुसल्माना ने बिदर की जानिब से एक कम्प्लेंट रिजिस्टर कराया लेकिन यहाँ एस पी बिदर ने इसको यह फायर करने से यह कहते वे उसनों ने मना किया कि एक केस का एकी जगाँ पर यह फायर होता है हमारा एस पी बिदर से और करनाटका पॉलिस से यह पूछना है कि जब दूसरे मुकामात पर इस तरह के ये फायर अलग अलग जगा पर जब रिजिस्टर्ड हो रहे हैं तो फिर यहां बीदर में ये फायर क्यों नहीं रिजिस्टर्ड हो सकता मैं आज के इस माखे पर ये कहना जरूरी समझता हूँ कि ये जो शिया वगबर का साबखा सदर वसीम रजवी है इस बेहुदे ने ऐसी भयाना गल्ती की है कि आज तक दुनिया में किसी ने ऐसी जुनत नहीं की किसी भी मख़भी किताब के ओपर तनखीद करना या उसके ओपर उंगली उठाना ऐसी बेहुदा हरकत है कि इसके खिलाब जितनी सक्त सदा दी जाए कम है आज ये जो कुल्दमाती वफद यहां पर आया हुआ है हम तमाम मुसल्मान और बीदर का मानना सिर्फ यही है कि इस तरह के लोगों को अगर खुली छूट दी जाती है तो ये मुल्क में अमन और आमान को बिगाडने का और यहां पर फितना और फसाद फ़राने का सबब बन सकते है तो ऐसे लोगों को ना सिर्फ सक्त सदा दी जाए बलके ऐसा खानून ही बना दिया जाए कि किसी भी धरम गरंट या किसी भी जाना धरम के जो बरे लोग होते है उनके खिलाब अगर कोई जबान दरासी करता है तो उसको सीधे फासी पर चड़ा दिया जाए इजार खियाल के आज़ादी का ये मतलब हरकिस नहीं होता कि वो किसी के भी बारे में किसी भी धरम के बारे में कुछ भी कह दा ले तो आज के इस मौके पर हम तमाम लोग आएंपर जमा है मैं हमारे तम दीगर साथी मौलाना मौनिस किर्मानी साथ है और दीगर तमाम तबख़त के और तंदीमों के जुम्म्हारान है मैं गुजारिश करूंगा कि वो भी अपनी तरफ से जो जो बात कहे बिस्मिल्लाहि रह्मानी रहीम इन्ना नहनु नज्जन नदिकर वा इन्ना लहू लहाफिजून गुरान ये अबदी पैगाम है अल्लह तबारको ताला ने गुरान वजीद को अल्योम अकमलतु लकुम दीनकुम वात्ममतु अल्यकुम नियमती वर रदीतु लकुम लिस्लामा दीना कहकर इसलाम को मकमल किया और गुरान मजीद को मकमल किया अब गुरान मजीद प्यामत तक के इनसानों के लिए हिदायत का जरिया है ऐसमें ना कुछ गुछ कमी की जा सकती है ना कुछ इसमें इजाफा किया सकता है मुच्रिक से लेकर मगरिब तक, शिमाल से लेकर जनूब तक जतना डुनिया का हिस्सा है हर दुनिया के हिस्से में ये कलाम पाक पढ़ा जाता है और इसके मानने वाले हैं मलौhall और मखजूब वसीम रिजबी ने ये कौरान के खिलाब जो है आवाज उठा कर अपने आपको एक एक ऐसा दहशतगर्द साबित कर दिया है जो मजभी मुनाफरत पहलाने का काम कर सकता है लहाद हम तमाम अहलिया निबीदर और मुसल्मान निबीदर इस बात की पुर्जोर अपील करते हैं कि इस मलौन ने जो गलती की है इसको इसकी गलती के सख्त से सख्त सजादी जाए इसे हाफ़ अब्लुल्ह रब्ला आलमीन तमाम तारीफ आला के लिए है कलाम मजद के अंदर आला ने साटिफिट दे दिया हमने कलाम मजद को लग महफूज में महफूज कर दिया इसका एक रूफ भी ना बदला जा सकता है ना कमी ना जादती की जा सकती है जिस मलौन ने जो हरकात की हैं सुप्रेम कोर्ट के अंदर आला तला इसको सक्त सख्त सजा दे और दुनिया के अंदर भी और आखरत के अंदर भी इसने जो काम किया है ये माफ होने वाला काम नहीं है और मुर्तद है मुर्तद की सजा जो है इसको मिलनी चाहिए अलेकुम अल्हमदलिल्ला आज जो खुरान के तालुख से वसीम रजवी ने जो कंप्लेंड किया है इससे दरसल ये बात सामने आती है कि वो अमन नहीं चाहता क्योंके खुरान का पैगाम सिर्फ और सिर्फ अमन है सारी दुनिया के अमन के लिए खुरान आया है और वो चाहता है कि दुनिया आतंकवात और दश्चतगर्दी के हवाले हो जाए ये खुरान पे पाबंदी लगाने का मकसद ये चाहता है कि दुनिया पुरी की पुरी अमन से खाली हो जाए और लोग आपस में लड़ पड़ें हम ये चाहते हैं कि इस रसीम और रजवी को सख्से सजा सख्से सख्स सजा मिलनी चाहिए सलाम आले के ये जो हमाज यहां जमा हुए है इस पागल और इनसानियत से हटा हुआ जो शख्स है वसीम रजवी उसने खुरान मुबारका के खिलाफ जो चन आयतों को हजब करने के लिए रिटिपिटेशन दिया है वो एक पागल है एक पागल को दन्या में नहीं रखना चाहीए ये शख्स तमाम आमले में आलम-इसलाम के जजबात को मज़रू किया है और ये कलाम तमाम इंसानित के लिए भेजा गया है मैंने जिसहाइथ करीमा की देडात की इसमें लात अला तमाम इंसानों को इसे मुखातिफ फर्माता है और ये मजभ अलम अमन और सलामती का मजभ है हमारे पास नाहा कखतल को बहुत बड़ा जुर्म बुना कहा गया है अगर किसी ने किसी को नाहा कखतल कर दिया तो इसको पांस सो साल दूर से जन्नत की खुश्बह भी नहीं आएगी तो ऐसे प्यारे मजभ पर इस तरह के हमले करना हकूमत हिंद को और खास तोर पर अड्मिन्स्रिशन को ये चाहिए कि ऐसे मलूऊन और ना समझ इंसानों को फौरी कुफर किरदार तक पहुंचा है उनको सखसे सखस अदा दी जाए और हम यहाँ S.P.A. आफीस में इसलिए जमा हुए थे कि हमारे F.I.R. बुक की जाए मगर बड़ा ताजूब होता है कि आला अफसरान ने इससे हमको इनहराफ कर दिया वो कहते हैं कि वहीं केस बुक किया जाए जहां हादेसा हुआ है मगर पूरे हिंदुस्तान में जगा जगा पुलिस का डिपार्टमेंट ही हमारे दर्खास्तों को खुबूल कर रहा है और F.I.R. बुक की जा रही है हम चाहते हैं कि इनसाफ किया जाए और अमन और शांती को खतम करने वालों को सख सदा दी जाए बाहु लेकुम ये जो कुता वसीम रजवी है उन्हें P.I.L. डाला है सुप्रेम कोर्ट में मेरी सुप्रेम कोर्ट से ये रिक्वेस्ट है कि ऐसे P.I.L. लेने की ज़रूरत ही नहीं है और उसको ये P.I.L. के रिजवी करते हुए उसको सजा ए मौत की सजा देना चाहिए और हम यहाँ पर येसपी आफिस आए थे कंप्लेंट के लिए लेकिन येसपी साब हमारे को हमारा रिजवी कर दिया है कंप्लेंट अईसे कई केसस है जहां पर एक से ज्यादा बहुत से कंप्लेंट ले चुके हैं दुसरे केसस में फिर ये केस में रिजवी कर दिया है हमारे को इसकी भी उनको जवाब देना चाहिए शुक्रिया